यदि आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको पीछे की ओर धक्का देना होगा। फिजिक्स के इस नियम को पहली बार 18वीं शताब्दी में सर आइजैक न्यूटन द्वारा वर्णित किया गया था और यह आज भी सच है। न्यूटन की गति का तीसरा लॉ, जो एक्शन एंड रिएक्शन भी कहलाता है, उसे हम हमेशा अनुभव नहीं कर सकते, लेकिन यह दुनिया में चलने या काम करने वाली सारी चीज़ों में लागू होता है। जब आप सड़क पर चल रहे होते हैं तो आपके पैर आगे बढ़ने के लिए सड़क के विपरीत वापस धक्का देते हैं। एक कार में ऐसा करने वाले इसके पहिए हैं, जो कुछ ऐसा करते हैं जैसे उनके टायर सड़क के विपरीत वापस आते हैं। लेकिन जहाजों में लगे प्रोपेलर्स के बारे में क्या? वे भी न्यूटन के तीसरे नियम का उपयोग करते हैं, क्योंकि एक प्रोपेलर अपने पीछे पानी के मास को आगे से पीछे फेंकता है, जो जहाज़ को आगे बढ़ाता है। यह आखिर कैसे काम करता है और यह इतने अलग आकार का क्यों है? आइए इस वीडियो के माध्यम से इस बात पर नज़र डालते हैं। पर आगे जाने से पहले कृपया सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आप हमारे चैनल के आने वाले मैरीटाइम वीडियोस देख सकें। समुद्री जहाज़ों में आमतौर पर इन दो प्रकार के प्रोपेलर में से एक को फिट किया जाता है। फिक्स्ड पिच प्रोपेलर यह ऐसा प्रोपेलर है जिसका बेड प्रोपेलर बॉस में जमा हुआ होता है और जहाज़ की दिशा बदलने के लिए प्रोपेलर के रोटेशन की दिशा बदलने की आवश्यकता होती है, जो इंजन रोटेशन की तब्दीली से हासिल किया जाता है। कंट्रोलेबल पिच प्रोपेलर के ब्लेड्स बॉस में अलग से फिट किए जाते हैं। इसके आंतरिक मैकेनिज्म की मदद से प्रोपेलर पिच को आर्क के माध्यम से एक साथ स्थानांतरित करने में सक्षम बनाता है। एक प्रोपेलर कैसा दिखता है और यह आकार क्यों? पारंपरिक टेबल फ़ैन के समान एक जहाज़ प्रोपेलर के पास एक केंद्रीय बॉस होता है जो पूरे अरेंजमेंट की रीढ़ की हड्डी की तरह होता है। यह रोटेटिंग शाफ्ट के साथ मिलता है जो इंजन रूम मैकेनिज्म के साथ अलाइन होता है। ब्लेड्स प्रोपेलर के समानार्थी होते हैं। ब्लेड पतले एरोफिल अनुभागों के समान हब पर लगे होते हैं जो थ्रस्ट पैदा करने के लिए आवश्यक हाइड्रोडायनामिक लिफ्ट बना सकते हैं। प्रोपेलर में दो हाइड्रोडायनामिक सतहें होती हैं, फेस और बैक। प्रोपेलर में दो एजेस, लीडिंग और ट्रेलिंग एज भी होते हैं। जो एज पानी की सतह को पहले घुमाता है, उसे प्रोपेलर के रोटेशन के आधार पर लीडिंग एज के रूप में जाना जाता है, चाहे वह क्लॉकवाइज हो या एंटी क्लॉकवाइज। दोनों एजेस में से कोई भी लीडिंग एज बन सकता है। दूसरा एज जो लीडिंग एज के पीछे रह जाता है, उसे अनुगामी किनारे या ट्रेलिंग एज के रूप में जाना जाता है। प्रोपेलर के काम को समझने के लिए आइए हम जहाज़ के स्टर्न से प्रोपेलर को देखते हैं। चलिए इस प्रोपेलर को राइट हैंड रोटेटिंग प्रोपेलर के रूप में मानते हैं, जहाँ यह प्रोजेक्टिंग ब्लेड ऊपर से नीचे घूम रहे हैं और बाएँ से दाएँ मूव कर रहे हैं।
तैराकी के समान जहाँ हम अपने हाथ के उपयोग से पानी को नीचे और पीछे धकेलते हैं, Propeller blade भी उसी तरह पानी को दबाएँगे। हालाँकि यह एक खाली जगह बना देगा जो तुरंत ब्लेड के पीछे जाते ही पानी से भर जाएगा। ऐसा होने से यह दोनों साइड्स के बीच दबाव या प्रेशर डिफरेंस की स्थिति पैदा कर देगा। Propeller blade के अंडर साइड के पुशिंग इफ़ेक्ट से बना एक सकारात्मक दबाव और Propeller blade के टॉप साइड पर पुलिंग इफ़ेक्ट द्वारा बनाया गया एक नकारात्मक दबाव। यह दबाव का अंतर सभी ब्लेड्स पर होगा क्योंकि वे रोटेशन के पूरे चक्र में घूमते हैं। क्योंकि Propeller से जुड़ा शाफ्ट इंजन के कंबशन या फ्यूल एक्सप्लोजन से घुमाया जाता है, इसलिए Propeller पानी को धक्का दे भी रहा है और पानी के माध्यम से खींचा भी जा रहा है। इस मोशन के दौरान Propeller एक्सियल और ट्रांसवर्स थ्रस्ट उत्पन्न करता है। Propeller द्वारा पानी के खिलाफ उत्पन्न एक्सियल थ्रस्ट इंटरमीडिएट शाफ्ट के थ्रस्ट बियरिंग पर काम करता है, जो इस थ्रस्ट को जहाज़ की सतह पर ट्रांसमिट करता है और जहाज़ को आगे भी बढ़ाता है। एक्सियल थ्रस्ट या फ्लोर एंड आफ्ट थ्रस्ट वह बल है जो एक जहाज़ को पानी के माध्यम से आगे या पीछे बढ़ाता है। Propeller blade का आकार इस तरह का होता है जिससे जहाज़ को आगे बढ़ाते वक्त सबसे अधिक एफिशिएंसी मिलती है और जहाज़ को पीछे बढ़ाते वक्त कम एफिशिएंसी होती है। Propeller की गहराई या इमर्शन से Propeller के काम करने पर भी प्रभाव पड़ता है। ट्रांसवर्स थ्रस्ट वह थ्रस्ट है जो घूमते हुए Propeller blade के एक्सिस के परपेंडिकुलर में होता है। ऊपरी ब्लेड सतह के पास काम करते हैं और उनका ट्रांसवर्स इफ़ेक्ट निचले ब्लेड के विपरीत प्रभाव को रद्द करने के लिए पर्याप्त नहीं है, जो पानी में काफ़ी अधिक डूबे हुए होते हैं। जब इंजन ship को आगे की ओर ले जाता है, तब राइट हैंडेड Propeller के लिए परिणामी थ्रस्ट जहाजों के स्टर्न को स्टारबोर्ड और उसके बो को पोर्ट में घुमाता है। एस्टर्न दिशा में जाते वक्त स्टर्न पोर्ट की तरफ़ मुड़ता है और बो स्टारबोर्ड की तरफ़। इस क्रिया को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है क्योंकि एस्टर्न जाते वक्त रडर लगभग अप्रभावी होते हैं। फुल अहेड से रोकने की दूरी काफ़ी हद तक एक्सियल थ्रस्ट पर निर्भर करती है और विशेष रूप से यह इमरजेंसी मैन्यूवर्स के मामले में महत्वपूर्ण है। यह 10,000 टन कार्गो जहाज़ के लिए छह जहाज़ की लंबाई तक हो सकता है, लेकिन यह जहाज़ के प्रकार, आकार, उपलब्ध शक्ति और ड्राफ्ट और ट्रिम जैसे फैक्टर्स पर भी निर्भर करता है। जहाज़ का प्रोपल्जन सिस्टम वह महत्वपूर्ण हिस्सा है जो जहाज़ को एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट तक ले जाता है। इंजन द्वारा कितनी ही पावर क्यों ना उत्पन्न की जाए, बिना Propeller के जहाज़ ना ही आगे बढ़ सकता है और ना ही पीछे। एक जहाज़ के Propeller का डायामीटर 10 मीटर जितना बड़ा और वज़न 100 से 130 टन तक भी हो सकता है। आशा है आपने जहाज़ कैसे चलता है इसके बारे में कुछ ना कुछ नया ज़रूर जाना होगा। अगर आपको ये video पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।